तो चलिए उपेंद्र राणा हमारे साथ संवाददाता जुड़ चुके हैं लाइव, उनका जरा रुख करना चाहेंगे कि किस तरीके की तैयारियाँ की जा रही है चारधाम यात्रा को लेकर। उपेंद्र, आपसे जानना चाहेंगे क्योंकि देखिए 10 मई से चारधाम यात्रा की शुरुआत होने वाली है, क्या कुछ तैयारियाँ लगभग पूरी कर ली गई हैं?
देखिए बिल्कुल जिस प्रकार से अक्षय तृतीया के दिन जो है जिस प्रकार से तीन धामों के कपाट 10 मई को जो है वो खोले जाएँगे, जिसमें गंगोत्री, यमुनोत्री और kedarnath धाम के कपाट जो है वो खोले जाएँगे।
हम्म।
ऐसे में श्रद्धालु भी पूरी तैयारियों में जुटी हुई है, यानी कि ये कह सकते हैं कि श्रद्धालु भी काफी उत्साह उत्साहित हैं। और लगातार जिस प्रकार से जो रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं, ऐसे में अभी तक उन्नीस लाख छब्बीस हजार श्रद्धालुओं ने जो है चार धामों के लिए जो है अपना रजिस्ट्रेशन जो है वो कर दिया है। और हर दिन जो है लगभग हर एक प्रत्येक धामों में जो है पाँच हज़ार से ज़्यादा, तीन हज़ार से ज़्यादा श्रद्धालु जो है वो अपना रजिस्ट्रेशन जो है वो कर रहे हैं।
हम्म।
उसके बाद बारह मई को जब badrinath धाम के कपाट खुले खुल जाएंगे तो ऐसे में चारों धामों की यात्रा विधिवत रूप से जो है वो शुरू हो जाएगी। और जिस प्रकार से जो रजिस्ट्रेशन चल रहे हैं उसमें सबसे ज़्यादा रजिस्ट्रेशन अगर हुए हैं तो सबसे ज़्यादा जो है छः लाख छब्बीस हज़ार श्रद्धालुओं ने जो है kedarnath के लिए रजिस्ट्रेशन किए हैं और वहीं पाँच लाख से ज़्यादा श्रद्धालुओं ने badrinath के लिए जो है वो अपना रजिस्ट्रेशन कराया।
हम्म।
यानी कि ये कह सकते हैं कि सबसे ज़्यादा जो है kedarnath और badrinath के लिए जो है अभी तक श्रद्धालुओं ने रजिस्ट्रेशन करा चुकी है।
जी।
वहीं अगर सरकार की बात की जाए तो वह भी पूरी तैयारियों में जुटी हुई है।
हम्म।
खुद मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जो है वो मॉनिटरिंग करने में जुटी हुई है। लगातार वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जो है अधिकारियों के साथ जो है वो बैठकें कर रहे हैं। तमाम जिलाधिकारियों को साफ निर्देश दिए गए हैं कि जो भी चारधाम के क्षेत्र में जो जिलाधिकारी हैं उनको जो है साफ हिदायत दी गई है कि किसी भी प्रकार की कमी जो है चारधाम यात्रा में नहीं रहनी चाहिए।
हम्म।
अगर कहीं पर कोई कमी अगर दिख रही है तो उन कमियों को जो है पूरी तरीके से दूर किया जाए।
हम्म।
साथ ही जिस प्रकार से देखा जाता है कि चारधाम यात्रा मार्ग पर जो भूस्खलन क्षेत्र है यानी कि जो डेंजर्स जोन है उनको भी चिन्हित करने के लिए जो है दिशा निर्देश दिए गए हैं। कई डेंजर्स जोन को जो है वो ठीक भी कर दिया गया है और कई डेंजर्स जोन ऐसे हैं जहां पर जो है आने वाले समय में खतरा बढ़ सकता है, तो उन डेंजर्स जोन पर जो है लगातार मॉनिटरिंग जो है वो की जा रही है कि उन डेंजर्स जोन को जो है वो ठीक किया जाए।
जी। हम्म।
तो उस पर भी जो चाहे uttarkashi के जिलाधिकारी हों, rudraprayag के जिलाधिकारी हों या chamoli के जिलाधिकारी हों, उन डेंजर्स जोन को जो है वो देख रहे हैं, उन पर मॉनिटरिंग जो है वो कर रहे हैं।
जी। हम्म। हम्म।
साथ ही अगर चारधाम यात्रा मार्गों की अगर बात की जाए तो वहां पर भी मरम्मत का कार्य जो है वो लगातार चल रहा है। आ, कहीं पर जो सड़कें टूटी हुई है उन सड़कों को बनाया जा रहा है, जिन सड़कों में गड्ढे हैं उन सड़कों पर जो है काम चल रहा है। यानी कि लगातार जो कार्य है काफी तेज गति से जो है वो चल रहा है।
जी।
दूसरी ओर स्वास्थ्य विभाग की ओर से भी अब तैयारियां जो है वो चल रही है। काफी अहम जो है स्वास्थ्य विभाग की हो जाता है, क्योंकि देखा ही जाता है कि जब चारधाम यात्रा शुरू होती है तो कई जगहों पर जो है यात्रियों को असुविधाएं जो है स्वास्थ्य की होती है। तो ऐसे में किसी प्रकार की असुविधा स्वास्थ्य से संबंधित ना हो, इसके लिए भी तैयारी स्वास्थ्य विभाग की ओर से जो है वो की गई है।
हम्म।
चार धामों में जो है जिस प्रकार से जो अस्पताल हैं
जी।
बिल्कुल, चलिए मैं उपेंद्र बिल्कुल सही कहा आपने कि जो तैयारियां हैं वो लगातार पूरी की जा रही है।
उनको जो है वो तैयार किया जा रहा है, किसी प्रकार की कोई कमी ना रहे, इसके लिए पूरी व्यवस्था जो है अस्पताल।
उपेंद्र बिल्कुल सही कहा आपने कि किस तरीके से स्वास्थ्य विभाग पूरी तरह से सतर्क है, मौसम विभाग भी पूरी तरह से सतर्क है चारधाम यात्रा को लेकर। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी को साझा करने के लिए उपेंद्र, क्योंकि देखिए उत्तराखंड सरकार की बात करें तो आगामी जो चारधाम यात्रा है उसको लेकर सरकार सख्त नजर आ रही है।